पार।
कृषि समाचार के बाद Krishi Darshan कार्यक्रम में एक बार पुनः आपका स्वागत है। बहनों भाइयों, कहते हैं कि फसल सुरक्षा खेत की शान, अधिक उपज खुशहाल किसान। कहने का अभिप्राय यह है कि अगर हम अपनी खेती किसानी में फसल सुरक्षा से संबंधित जितने भी अवयव हैं, जितने भी पहलू हैं, उनको ध्यान में रखते हैं तो हमारी पैदावार बढ़ती है, और हमारी पैदावार बढ़ती है तो हमारे किसान बहन भाई खुशहाल होते हैं। तो बहनों भाइयों, फसल सुरक्षा के से संबंधित सही जानकारी का होना बहुत आवश्यक है। तो इसी परिप्रेक्ष्य में आज हम आपको जानकारी दिलवाने जा रहे हैं आलू की खेती में फसल सुरक्षा, और इस विषय पर जानकारी देने के लिए आज हमारे बीच में उपस्थित हैं चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय कानपुर के वैज्ञानिक डॉक्टर अजय कुमार दुबे जी। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि इस समय आलू की फसल की हमारे खेतों में स्थिति क्या है।
जी। सुनील जी, इस समय किसान भाइयों ने आलू की खेती जो है शुरुआत में लगाई थी अक्टूबर नवंबर में, और वो कैश क्रॉप के लिए तैयार की थी, वो करीब करीब तैयार हो चुकी है। और जो मुख्य फसल होती है जिससे आलू का बीज तैयार करते हैं या फसल तैयार होने के बाद उसको कोल्ड स्टोरेज में ले जाते हैं, तो वो अभी अपने पूरे ग्रोथ पीरियड पे है और वृद्धि पे है। खास करके जो अभी की फसल है उस पर विशेष ध्यान देना है किसान भाइयों को।
जी।
और अभी की जो फसल है जिसमें पहले हमारा सुझाव ये रहता है कि किसान भाइयों को अच्छी प्रजाति का बीज अच्छे स्रोत से लेना चाहिए जिसमें बीमारियां पहले से ही ना हों। और आप जानते ही हैं आलू की फसल में सबसे बड़ा अगर कोई दुश्मन है तो पिछैती झुलसा, जिसको अंग्रेजी में लेट ब्लाइट कहते हैं। और इसके जो लक्षण होते हैं, फसल की जब नमी बहुत बढ़ जाती है वातावरण में और मौसम भी ख़राब होने लगता है तो ऐसे लक्षण आने लगते हैं। इसके लिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, बिल्कुल से झुलसने लगी हैं और ये बीच में काले भूरे धब्बे बनते हैं, फिर बाद में इनकी सड़न हो जाती है।
जी। हम्म। जी।
और कभी-कभी बीमारी का प्रकोप इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये पूरी फसल सड़ जाती है और पूरे खेत में एक बड़ी दुर्गंध आती है।
हम्म। तो पत्तियां बीच में से सूखना स- प्रारंभ होती हैं डॉक्टर साहब?
हाँ, बीज से सूखना प्रारंभ होती हैं और किनारे तक फैल जाती हैं, और जो हमारे पौधे की निचली पत्तियां होती हैं ये रोग वहीं से प्रारंभ होता है।
जी। हम्म।
इसकी रोकथाम के जो उपाय हैं, पहले तो यह है कि बीमारी रहित बीज का हमें प्रयोग करना चाहिए। कुछ प्रजातियां भी ऐसी आई हैं जो इस रोग रोधी से अपरोधी होती हैं, जिसमें चिप्सोना प्रजातियां हैं, कुफरी बादशाह है, कुफरी सतलज है। ये जो प्रजातियां हैं ये इस रोग से प्रतिरोधी होती हैं, अर्थात इनमें रोग की संभावना काफ़ी कम होती है। लेकिन अगर आसपास किसी किसान के यहाँ ये बीमारी फैली है, आप जानते हैं ये वायु से भी हवा के इसके बीजाणु फैलते हैं फंगस के, तो दूसरे खेत में भी आ जाती हैं। ऐसे में किसान भाइयों को पहले से ही ये करना चाहिए कि जब फसल करीब करीब एक डेढ़ महीने की हो जाए, मैंकोजेब का ढाई ग्राम दवा प्रति लीटर की दर से कर देना चाहिए।
मतलब ये अगर बीमारी आई हो या ना हो उससे मतलब नहीं है।
हाँ, उससे मतलब नहीं है, लेकिन शुरुआत में अवश्य कर देना चाहिए।
जी। जी।
लेकिन कभी-कभी ये भी देखा गया है कि दवा छिड़कने के बावजूद भी इसे दवा का प्रकोप नहीं आता और पौधे करीब करीब बिल्कुल इस तरह से सूख के बिल्कुल ख़राब होने लगते हैं।
जी।
तो ऐसी स्थिति में ये दवा जो है फ़ायदा नहीं करती है। इसके लिए साइमोक्सोफेन प्लस मैंकोजेब का एक कॉम्बिनेशन होता है, वो सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इससे फ़ायदा ये होता है, ढाई ग्राम दवा प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसका छिड़काव करते हैं तो बीमारी अपनी जगह पे रुक जाती है और दूसरे पौधों में ये बीमारी का प्रकोप आगे नहीं बढ़ पाता है, जिससे किसान भाइयों को आर्थिक नुकसान की ज़्यादा संभावना नहीं रहती है।
अच्छा। हम्म।
दूसरे, जब ये बीमारी ज़्यादा लग जाती है तो सबसे बड़ा प्रभाव फसल पे पड़ता है। आलू के कंद छोटे रह जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी बढ़वार नहीं होती है और आप जानते हैं जब बढ़वार नहीं होती है तो उसमें अच्छी भरपूर फसल भी नहीं मिल पाती।
हम्म। मतलब उसकी गुणवत्ता सीधे प्रभावित हो जाती है।
जी हाँ, गुणवत्ता प्रभावित होती है। और कभी-कभी प्रयोगों में ये भी देखा गया कि जब बीमारी ज़्यादा हो जाती है तो ये कंदों में भी उतर जाती है।
हम्म।
और किसान भाई बुवाई करते समय इनको विशेष ध्यान देते हैं कि काट के नहीं बोना चाहिए सुनील जी।
अच्छा, ऐसा क्यों डॉक्टर साहब?
हाँ, ऐसा इसलिए है कि अगर रोग से ग्रसित कोई आलू है और उसके लक्षण ऊपर से भी नहीं दिखते हैं, लेकिन अंदर उसमें रोग के विषाणु या फंगस है जो पहुंच जाती है, जिसकी वजह से अगर आलू को काटेंगे तो उसके अलावा जो स्वस्थ आलू काटते हैं वो भी उसी तरह से संक्रमित होते जाते हैं।
जी डॉक्टर साहब, जैसे आपने झुलसा बताया, अगैती झुलसा, पचैती झुलसा, तो ये ये दोनों में अंतर क्या है?
जी। अंतर यह है कि फसल की प्रारंभिक अवस्था में पिछैती झुलसा आता है और जो अगैती झुलसा, नाम इसका अगैती झुलसा है, लेकिन ये जब फसल करीब करीब तैयार होने की स्थिति में आती है उस तरह से आती है।
जी।
और इसमें जो रोग के लक्षण है, पत्तियों के किनारे सूखते हैं, बीच में धब्बे कम बनते हैं। तो इस तरह से ये पिछैती झुलसा के बाद अगैती झुलसा आती है।
हम्म।
और इसमें भी मैंकोजेब दवा का या ब्लू कॉपर आती है, इसका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका दवा का छिड़काव कर देते हैं।
तो डॉक्टर साहब जैसे आपने कहा छिड़काव करना है, तो छिड़काव कितनी बार करना है?
जी।
हमको एक बार करना है या एक से अधिक बार करना है?
हाँ। शुरुआत में पहला छिड़काव कर लेते जैसे बताया, फिर उसके बाद दूसरा छिड़काव रिपीट करते हैं आठ से दस दिन के भीतर में, तो इस दवा का प्रकोप जो है काफ़ी तेज़ी से फैलता है और बीमारी यथा कि जहाँ की तैसी रुक जाती है।
जी डॉक्टर साहब, कहते हैं कि आलू में एक मोज़ेक बीमारी भी बड़ा परेशान करती है किसान भाइयों को, तो इसके लक्षण क्या है, हमारे किसान भाई कैसे पहचाने कि ये मोज़ेक बीमारी है?
हाँ हाँ। बिल्कुल सही प्रश्न किया आपने सुनील जी। मुझे एक भी एक साधारण से मानिए उसकी अंग बीमारी होती है और मैं ये देखिए पौधा भी लाया हूँ, ये विषाणु जनित रोग से है, विषाणु जनित।
हम्म हम्म विषाणु जनित रोग है ये।
और ये आप जानते हैं कि जब फसल तैयार हो रही होती है उस समय ये माहू से बहुत ज़्यादा फैलता है।
अच्छा।
और साथ में मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये स्वस्थ पौधा है,
हम्म ये स्वस्थ पौधा है जी।
ये स्वस्थ पौधा है
हम्म और ये जो है,
और ये विषाणु जनित है।
हम्म तो
ये एक्स वाई जेड कई तरह के विषाणु होते हैं और जब हमारी फसल तैयार हो रही होती है उस समय खास करके ये किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि 25-26 जनवरी के बाद ऊपर के जो हिस्सा है, जैसे ये पौधा है, इसको काट देना चाहिए या रसायन के द्वारा इसको सुखा देना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म जी।
तो जो माहू है वो आलू के बीज में अपना विषाणु फैला देती है, जिससे बीज खराब हो जाता है और वही बीज बोया जाता है तो जमने के बाद उन पौधों से इसी तरह से विषाणु ग्रस्त पौधे प्राप्त होते हैं, जिसमें आलू भी नहीं लगता है, बढ़वार भी नहीं होती है।
जी।
और जिसे अगर ये खेत में इसके पौधे ज़्यादा हो जाते हैं तो किसान भाइयों की सलाह यही है कि उसमें किसी भी तरह के लोभ में न पड़े, ऐसे पौधों को निकाल के नष्ट कर देना चाहिए।
नष्ट कर। अच्छा, और डॉक्टर साहब रासायनिक उपचार इसका क्या हो सकता है, किस तरह से इस पर मोज़ेक की अगर हम बात करें तो किस तरह से रोकथाम की जा सकती है?
हाँ, मैंने आपको बताया मुझे को फैलाने में सबसे ज़्यादा अगर किसी का रोल आता है तो वो माहू है।
हम्म।
और माहू के लिए आप जानते ही हैं कीटनाशक जो भी हैं उपलब्ध हैं, जो सीधे से उसमें सिस्टमिक होते हैं, उनका इस्तेमाल करना चाहिए। और ख़ास करके 9 जनवरी का जैसे ये महीना ख़त्म होने वाला है उससे पहले इसके कम से कम दो छिड़काव करने चाहिए। और बेहतर ये है कि अगर बीज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो ऊपर के पौधों को काट देना चाहिए, या रसायन पैराक्वेटिक आता है, तीन लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से इसका छिड़काव कर देते हैं तो ऊपर के जो पौधे हैं ये स्वतः करीब आठ दस दिन में सूख जाते हैं। और सुनील जी, इसमें एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इस रसायन का जब छिड़काव करते हैं तो स्वतः जो है हमारी उपज आठ से दस कुंटल बढ़ जाती है।
अच्छा, आठ से दस कुंटल बढ़ जाते हैं।
हाँ, बढ़ जाती है।
जी।
उसका कारण यह है कि ये जो जब पौधा, स्वस्थ पौधे पे जब हम छिड़कते हैं दवा, तो ये जब धीरे धीरे सूखता है तो जितना भी इसका भोजन पदार्थ है, सीधे आप जानते हैं ये आलू के कंद से जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से कंद का आकार बढ़ जाता है।
जी। हम्म। जी।
और आप ये समझते हैं कि हमारी फसल की उपज भी दस से बारह कुंटल प्रति हेक्टेयर बढ़ जाती है। तो इस तरह से मानिए अगर दस बारह कुंटल मेरी उपज बढ़ गई, जो मैंने रसायन में पैसा खर्च किया वो बढ़ी हुई उपज से मेरा पूरा हो जाता है।
जी। डॉक्टर साहब, हमारे किसान भाई कभी-कभी ये भी शिकायत करते हैं कि भूरा बिलगन रोग भी उनको बड़ा परेशान करता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो भूरा बिलगन रोग, इसके क्या लक्षण, किस तरह से हमारे किसान भाई शुरुआत में ही इसको पहचान लें, फिर उसका इस उपचार कैसे करें?
हाँ, मैंने आपको बताया सॉफ्ट रॉट ये बीमारी अंग्रेजी में भी कहते हैं।
जी।
ये विषाणु जनित नहीं है, ये जीवाणु यानी बैक्टीरिया है, जो बैक्टीरिया होते हैं उनके द्वारा फैलती है।
ये जीवाणु जनित रोग है। जी।
तो ये भी शिकायत किसान भाइयों की आती है, कभी-कभी ऐसी दिखती है, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा प्रकोप नहीं होता है। जैसे मैंकोजेब है या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड हम दवा के शुरुआत में इस्तेमाल करते हैं, तो इसी के साथ में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एक होता है, बैक्टीरिसाइड जिसको इस्तेमाल में मानते हैं, तो उसका भी एक सैसे होता है, छः ग्राम का सैसे एक सौ लीटर पानी के लिए पर्याप्त होता है। उसका अगर हम इस्तेमाल कर लेंगे तो ये जो विषाणु जनित भूरा गलन विगलन रोग जो है, हाँ, ये जीवाणु जनित, इसका प्रकोप यथा स्थान रुक जाएगा अपने आप।
जीवाणु जनित जो है। जी। डॉक्टर साहब, आलू में कभी-कभी कुछ काले धब्बे भी दिखाई देते हैं, तो ये काले धब्बे वाला रोग कौन सा है और इस पर कैसे रोकथाम की जाए?
हाँ, बिल्कुल सही प्रश्न किया आपने। जी, काले धब्बे का रोग है, इसको कॉमन स्कैब कहते हैं और इसको चेचक भी कहते हैं।
आलू की चेचक। जी।
हाँ, तो दोनों में अंतर ये है सुनील जी, जो चेचक है इसके धब्बे जैसे चेचक हो जाती है किसी को, ये बीमारी ये भी एक तरह से विषाणु जनित होती है, और यहाँ पे चूँकि आलू में है तो ये फंगस से है, तो फंगस के माध्यम से ये आलू जो हमारे रोगग्रस्त होते हैं उनका जब बीज में इस्तेमाल करते हैं तो इसका ज़्यादा प्रकोप बढ़ जाता है। और कभी-कभी कॉमन स्कैब भी उसी से मिलती जुलती बीमारी है। इसके धब्बे आलू के ऊपर काले गहरे भूरे रंग के होते हैं, वो जम जाते हैं, लेकिन अगर आप उसको खुरच के हटाएंगे तो वो निकल जाते हैं। तो इसके बचाव के लिए सबसे आसान तरीका ये है कि आलू को उपचार करना चाहिए। अभी तक किसान भाइयों को हम लोग ये सलाह देते हैं कि तीन प्रतिशत बोरिक एसिड से इसका उपचार करें, और साथ में अगर ट्राइकोडर्मा विरिडी आपने नाम सुना होगा, ये जैव रसायन एक है, बहुत अच्छा आलू के बीज उपचार में इसका काम आता है।
जी।
तो उसके साथ में ट्राइकोडर्मा विरिडी जो है पचहत्तर ग्राम सौ लीटर पानी में अगर घोल के तब आलू अगर उपचारित करेंगे। वैसे तो तरीका यह है कि आलू के बीजों को घोल में ही डुबो के उपचारित करना चाहिए।
अच्छा, घोल में डुबो के।
हाँ, दस से पंद्रह मिनट अगर घोल में डुबो लेंगे तो बीमारी के जो है पूरी तरह से फंगस खत्म हो जाएगी।
और जो फफूंदी ये है वो खेत में नहीं पहुंचेगी, तो जो हमारी फसल होगी वो स्वस्थ होगी।
जी। जी।
तो इस तरह से कभी-कभी ये भी देखा गया कि जो आलू की अगेती फसल होती है, जो किसान भाई करीब करीब ख़त्म कर चुके हैं, एक आरा मक्खी आती है, सफ़ेद मक्खी अलग होती है, वो बड़ी छोटी होती है, एक आरा मक्खी होती है जो पत्तियों को काट देती है।
हम्म।
और कभी-कभी किसान कहते, कहते हैं कि साहब हमारी फसल दिन में तो सही थी, लेकिन रात में पता नहीं क्या हुआ, पौधे, हाँ रातों रात क्या हो गया और मेरे सब पौधे कटे हुए मिल गए।
रातों रात क्या हो गया कि एकदम सब जी। हम्म।
तो ये मक्खी उसी समय रात में निकलती है और वहीं मिट्टी में छुप जाती है। दिन में जैसे तापमान बढ़ता है, धूप निकलती है और रात में ये उसको काट के ख़त्म करती है।
तो डॉक्टर साहब इसके लिए फिर हम क्या करें, किस किस तरह से इस पर रोकथाम करें?
हाँ, इसके लिए आप जानते हैं फेनवेल डस्ट एक आती है, उसका इस्तेमाल करना चाहिए। और ये डस्ट सुबह ही इस्तेमाल करनी चाहिए जब पौधों में हल्की हल्की नमी हो या ओस जमी हो, तो उस समय इसका अगर इस्तेमाल कर लेते हैं डस्ट को, भुरकाव करते हैं इसका, बीस से पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इसकी मात्रा की आवश्यकता होती है एक हेक्टेयर में। तो ये जो कीड़ा है या इसकी जो गिडार होती है कैटरपिलर, वो पत्तियां काट के नुकसान करती हैं इसको।
जी, तो इस तरह से हम इस पर रोकथाम कर सकते हैं।
जी जी।
डॉक्टर साहब आपने इतनी उपयोगी जानकारी हमारे किसान बहन भाइयों को दी, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। बहनों भाइयों, जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया।